नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से malva ki kheti यूट्यूब चैनल पर। किसान साथियों, पिछले वीडियो में मैंने आपको आपकी अफीम में मार्फिन की मात्रा कितनी है, पीडीएफ लिस्ट कैसे देखें, इसके बारे में मैंने आपको बताया था। तो कुछ किसान भाई हमारे राजस्थान से जुड़े हुए हैं, कुछ उत्तर प्रदेश से जुड़े हुए हैं। क्योंकि अभी जो एनालिसिस के जो रिपोर्ट आ रही है, यानी जो लिस्टें आ रही हैं, वो केवल एमपी की आ रही हैं, राजस्थान की नहीं आ रही हैं। तो किसान साथियों, जिस वेबसाइट पे मैंने आपको बताया था कि आप अपने एनालिसिस रिपोर्ट यानी मार्फिन की मात्रा की प्रतिशत की जो लिस्ट, पीडीएफ लिस्ट है, वो कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी वहीं पे अपलोड की जाएगी। लेकिन पहले एमपी की जो एनालिसिस रिपोर्ट है वो तैयारी की जा रही है, क्योंकि किसान साथियों लगातार मार्फिन की मात्रा का प्रतिशत का जांच चल रही है और वक्त तो लगेगा। कह तो यूँ भी नहीं सकते हैं कि इनकी रिपोर्ट इसी फैक्ट्री में यानी नीमच फैक्ट्री में ही होगी या गाज़ियाबाद फैक्ट्री में होगी, क्योंकि केंद्रीय नारकोटिक्स विभाग की जो वेबसाइट है C B N dot N I C dot in, इस पर एक निविदा जारी की गई थी कि जो चित्तौड़गढ़ में जो अफीम है यानी राजस्थान की जो अफीम है वो गाज़ियाबाद फैक्ट्री में भेजी जाएगी उत्तर प्रदेश। तो कह तो पूरी तरह से नहीं सकते हैं कि उसकी जो सैम्पलिंग की जो एनालिसिस की जाएगी वो या नीमच फैक्ट्री में की जाएगी या गाज़ियाबाद फैक्ट्री में की जाएगी, लेकिन कहीं पर भी उसकी जो जांच है वो की जाती है तो उसकी जो रिपोर्ट है वो आपको उसी वेबसाइट पे मिलेगी जिस वेबसाइट पे आप एमपी की जो लिस्टें हैं वो देख पा रहे हैं। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है और आप उसी पे चेक करते रहिए। और कुछ किसान भाइयों के सवाल आ रहे थे कि सर हमारी जो अफीम की जो ग्रेडिंग लगी है वो डब्ल्यू एम फर्स्ट और डब्ल्यू एम सेकंड लगी है। तो एक किसान भाई ने हमको एक कमेंट भी किया है कि उनके भी डब्ल्यू एम सेकंड लगा था, लेकिन जो मार्फिन का प्रतिशत निकल कर आया है वो पाँच दशमलव नौ प्रतिशत आया है, जो कि बहुत ही अच्छा है। क्योंकि मैंने भी आपको बताया था कि जो ग्रेडिंग की जो रिपोर्ट है वो फाइनल रिपोर्ट नहीं है, आखिरी रिपोर्ट आपकी फैक्ट्री से आएगी जब आपकी अफीम में मार्फिन की मात्रा का प्रतिशत चेक किया जाएगा, और यदि वो अच्छा बैठता है तो निश्चित रूप से आपको पट्टा फिर से जारी किया जाएगा लोहा चिराई का। और पूरी तरह से तो हम कह नहीं सकते कि कितनी जो मार्फिन की मात्रा है उससे अधिक पे पट्टे लुई चीनी में जारी किए जाएंगे और कितने में सीपीएस वाली जारी किए जाएंगे, ये तो अफीम नीति आएगी तभी पता चलेगा। तो मैं तो अपने दर्शक हैं या जो मेरे मित्र किसान भाई हैं उनसे यही कहना चाहता हूँ कि आप लगातार चेक करते रहिए, दो दिन बाद चार दिन बाद, और अपने लंबरदार यानी मुखिया से भी संपर्क रखते रहिए। हो सकता है उन पे भी सूचना आती रहती है तो आप उनसे भी संपर्क में रहें। और विभाग की जो वेबसाइट है मैं आपको लिंक इसी वीडियो के कमेंट में पिन करके प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से भी आप सीधे उस पेज पे चले जाएंगे और वहां से जो परिणाम है वो आप वहाँ पर देख पाएंगे। तो परिणाम आने में थोड़ा कुछ समय लगे किसान साथियों, क्योंकि बहुत ही बारीकी से काम हो रहा है और कार्य जो है वो बहुत ही तेज़ प्रवृत्ति से हो रहा है, लेकिन जो कार्य है वो बारीक प्रवृत्ति है, उसमें सैंपलिंग का विभिन्न स्तर होते हैं अलग अलग, उन सभी को चेक किया जा रहा है और उसमें टाइम लगता है, तो धैर्य बनाए रखिए। और यदि आपके अफीम की ग्रेडिंग फर्स्ट सेकंड यानी डब्ल्यू एम फर्स्ट या सेकंड लगी है, इससे ऊपर भी गए तो भी घबराने की बात नहीं है। यदि आपके मार्फिन का प्रतिशत अच्छा बैठ जाता है तो आपको फिर से लाइसेंस जारी किया जाएगा, वो भी लुआ चिराई का। और यदि मार्फिन का प्रतिशत कम बैठता है जो जो आयोग निर्धारित करता है उसे, तो आपको सीपीएस में लाइसेंस दिया जाएगा, लेकिन पट्टे किसी के नहीं कटेंगे ऐसा अनुमान है, क्योंकि अन्य देशों की तरह है अब हमारे देश में भी जो सीपीएस की पद्धति है वो पूरी तरह लागू होने की संभावना है, लेकिन ये धीरे धीरे होगी, तो कह तो नहीं सकते हैं कि कब तक पूरी होगी, लेकिन भविष्य में ऐसा हो सकता है कि जो सभी लाइसेंस जारी किए जाएँ वो सीपीएस में ही किए जाएंगे। तो ये एक छोटा सा अपना अनुमान है और आप लोगों ने बताया है कमेंट के ज़रिए कि आपकी जो ग्रेडिंग लगी उस हिसाब से जो आया है, मैं आपको स्क्रीनशॉट में भी वो बता देता हूँ, उन्होंने खुद लिखा है। और इसी प्रकार की छोटी मोटी जानकारी पाने के लिए किसान साथियों आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वैसे भी मैंने बुआई से लेकर क्या क्या सावधानियाँ रखनी है आपको अंतिम अवस्था तक, जहाँ तक आप माल ले जाते हैं गोदाम पे वहाँ तक, उसके बारे में वीडियो बनाए हैं। और चूँकि अफीम की खेती बहुत ही रिस्की खेती है और ये यूट्यूब की कम्युनिटी गाइडलाइंस के खिलाफ कुछ मेरे से भी हो गया है, जिससे कि मेरा चैनल तो डीमोनेटाइज हो गया है, लेकिन फिर भी आप लोगों का प्यार के लिए पाने के लिए मैं अपने चैनल पे लगातार कंटेंट बना रहा हूँ। तो उम्मीद करता हूँ को आपको दी हुई जानकारी पसंद आएगी। किसान साथियों यदि जानकारी पसंद आए तो वीडियो आप लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा, और कैसा अनुभव रहा है आपका मेरे साथ और मेरे तरीके से, ये भी आप कमेंट में मेंशन ज़रूर कीजिएगा किसान साथियों। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक ख्याल रखिए आप अपने परिवार का, अपना खुद का और अपने पशुधन का। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।